हेलो दोस्तों, मैं Saurabh malik आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के Online practice test में हम देखने वाले हैं भूगोल के 30 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो आप इस टेस्ट को पूरा एंड तक लगाइएगा। 30 में से आप कितने सही कर पाते हो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से Daily online test की वीडियो, साथ ही साथ मैथ और Reasoning की वीडियो आपको मिलती रहे, तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा। आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुँचना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको टेस्ट पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक जरूर किया करें और दोस्तों को शेयर भी किया करें अपने फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को। और देखिए अभी तक जितने भी टेस्ट अपलोड हुए हैं वो मैंने एक playlist बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके वो आप सभी टेस्ट देख सकते हैं जो अभी तक अपलोड हो चुके हैं। आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच से छः सेकंड दिए जाएंगे, उस पाँच से छः सेकंड में आपको उस आंसर, क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य है। ए बी सी डी में से कौन सा राइट रहेगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख दीजिए। दोस्तों बिल्कुल सही, अगर आप यहाँ पे ऑप्शन डी लगा रहे हैं तो very good, right answer D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, भारत की सर्वाधिक भूमि में कौन सी फसल उगाई जाती है? तो कौन सा ऑप्शन रहेगा राइट, जल्दी से बताइए। दोस्तों बिल्कुल सही है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से रबी की फसल कौन सी है? दोस्तों बिल्कुल सही है, अगर आप यहाँ पे ऑप्शन डी लगा रहे हैं तो very good, right answer D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से खरीफ की फसल कौन सी है? जल्दी से आंसर बता दिया करें नीचे कमेंट बॉक्स में। दोस्तों बिल्कुल सही, क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक राज्य है। तो दोस्तों बिल्कुल सही है, यहाँ पे पांचवे का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य है। तो दोस्तों बिल्कुल सही है, यहाँ पे छठे का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दिया करें। क्वेश्चन नंबर सेवन, शांत घाटी यानी कि साइलेंट वैली कहाँ अवस्थित है?
तो दोस्तों सेवन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर एट, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों एट का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर नाइन है, उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन कहाँ पाया जाता है? तो दोस्तों बिल्कुल सही है, अगर आप यहाँ पे नाइन का राइट आंसर ऑप्शन डी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, देश के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाए जाने वाले वन हैं। तो बिल्कुल सही है, दसवें का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से किन पहाड़ियों पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं? तो ग्यारहवें का राइट आंसर भी आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारत का कौन सा राज्य तेंदू पत्ते का मुख्य उत्पादक है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, घाना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कौन सा रहेगा option A B C D में से? दोस्तों बिल्कुल सही है, थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो बताइए जल्दी से, ए रहेगा या ऑप्शन बी रहेगा या सी रहेगा डी रहेगा? वेरी गुड, फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों बिल्कुल सही, फिफ्टीन का राइट आंसर ऑप्शन अगर आप डी लगा रहे हैं तो very good, right answer D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारतीय गैंडे कहाँ पाए जाते हैं?
तो 16 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17, सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? दोस्तों चाहे आंसर गलत लगाएं चाहे सही लगाएं, आपको जो टाइम दिया जा रहा है उसमें नीचे कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर बताया करें। बिल्कुल सही है, अगर आप सत्रहवें का राइट आंसर ऑप्शन सी लगा रहे हैं तो very good, right answer C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है? बिल्कुल सही है, 18 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? दोस्तों बिल्कुल सही है, अगर आप यहाँ पे 19 का राइट आंसर ऑप्शन बी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 20, भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल सही है, 20 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21, नवीन जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो 21 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। तो बिल्कुल सही है, अगर आप 22 का राइट आंसर ऑप्शन बी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 23, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी है? तो दोस्तों बिल्कुल सही है, 23 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। सारे के सारे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जा चुके हैं। रेगुड नाम है, तो ये भी बिल्कुल सही है, 24 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25, किस मिट्टी में कृषि के लिए अधिक सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है?
तो 25 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26, लेटराइट मिट्टी की प्रधानता है। तो दोस्तों बिल्कुल सही यहाँ पे 26 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। 27, धान की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी है। तो दोस्तों बिल्कुल सही है यहाँ पे 27 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28, लाल मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। तो दोस्तों बिल्कुल सही है अगर आप 28 का राइट आंसर ऑप्शन डी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 29, मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? तो दोस्तों बिल्कुल सही है, 29 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30, भारत के उत्तरी मैदान में किस मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार है? दोस्तों अगर टेस्ट पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। तो 30 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31, काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। तो दोस्तों बिल्कुल सही है, 31 का राइट आंसर बिल्कुल सही डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32, भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाता है जाती है? तो दोस्तों बिल्कुल सही, 32 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। 33, भारत में सबसे ज़्यादा गर्म स्थान है। तो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन।